क्वेश्चन दिया है, एक व्यक्ति अपनी ऑफिस की कुर्सी को 20% लाभ पर बेच देता है। यदि उसने कुर्सी सौ रुपये कम में खरीदी होती और सौ रुपये कम में बेची होती तो उसे चार प्रतिशत अधिक लाभ होता। कुर्सी का क्रय मूल्य बताइए। मान लेंगे कुर्सी का क्रय मूल्य है एक्स, जिसे वो बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है। विक्रय मूल्य निकाल लेंगे, क्रय मूल्य है एक्स, बीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है तो लाभ हो जाएगा एक सौ बीस बटे सौ, ये हो जाएगा वन पॉइंट टू एक्स। यदि उसने कुर्सी सौ रुपये कम में खरीदी होती, क्रय मूल्य एक्स है और उसने सौ रुपये कम में खरीदी होती, नया क्रय मूल्य निकाल लेंगे, नया क्रय मूल्य हो जाएगा, इसको हम लिख लेंगे सी पी टू, ये हो जाएगा C P one S P one, तो क्रय मूल्य हो जाएगा एक्स माइनस सौ, सौ रुपये कम में खरीद रहा है। और विक्रय मूल्य निकाल लेंगे, विक्रय मूल्य हो जाएगा one point two x minus सौ, सौ रुपये कम में बेच रहा है। तब लाभ उसको हो जाएगा चौबीस प्रतिशत का, पहले हो रहा है बीस प्रतिशत का, फिर बाद में हो रहा है चार प्रतिशत का, तो कुल लाभ हो जाएगा, कुल लाभ हो जाएगा चौबीस प्रतिशत। एस पी टू बराबर हो जाएगा सी पी टू इंटू बटे सौ। एस पी टू है one point two x minus hundred बराबर सी पी टू है एक्स माइनस हंड्रेड और चौबीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है तो ये हो जाएगा एक सौ चौबीस बटे सौ। सॉल्व कर लेंगे इसे, सौ का गुणा कर देंगे इधर तो ये हो जाएगा एक सौ बीस एक्स माइनस दस हज़ार बराबर एक सौ चौबीस एक्स माइनस बारह हज़ार चार सौ, तो चार एक्स बराबर हो जाएगा चौबीस सौ, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः सौ। तो कुर्सी का क्रय मूल्य आ जाएगा छः सौ रुपये। ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा।